बुल्दिन के शुरुवात हिमाचल की बड़ी ख़बर के साथ करेंगे हिमाचल कॉंगर्स में छड़ी महाभारत में अब आमने सामने आ चुके हैं एक पिता और पुत्र पिता है सरकार के सबसे सीनिर मंत्री चंद्रकुमार जिनके बेटे भारती ने सोशल मीडिया पर पिता को धर्म और कर्म का ग्यान दिया तो पिता ने बेटे को गुनेहगार बता डाला देखे इस महाभारत से आरंभ से लेकर अब तक की पूरी कहान हिमाचल प्रदेश में महाभारत का नया अध्याए न्यूस जेटीन की खबर पर मंत्री पुत्र का पिता परवार मंत्री चंद्रकुमार ने बेटे नीरच को बताया कसूर वार कॉंग्रिस विधायक राजिन रुराना ने 9 अगस्त को फेस्बुक पर इस पोस्ट के साथ जिस महाभारत का शंखिनाद किया उस पर अब मंत्री चंद्रकुमार और उनके बेटे नीरच भारती मैं ही धर्म युद्द छड़ गया है बेटे ने पिता को सर्वजनिक तोर पर ग्यान दिया अपने पराय का सच समझाने लगा कर्वपत का आइना दिखाने लगा तो पिता ने बेटे को गुनहगार बता राला पांच पांडवों की कहानी से माशल कॉंग्रेस में छड़ी महाभारत के कुल चार पात्र अभीरन भेरी बजाते दिख रही है पहले उन पात्रों का परिचय प्राप्त कीजिए राजिंद्र राणा विधायक सुजानपुर सुधीर शर्मा विधायक धर्म शाला चंद्रकुमार क्रशी मंत्री और नीरज भारती पूर्व विधायक और क्रशी मंत्री चंद्रकुमार के बेटे अब शुरू करते हैं कॉंग्रेस के महाभारत का पहला अध्याए पहला अध्याए सुजानपुर से विधायक राजेंद्र राना के इस फेस्बुक पोस्ट से आरंब होता है 9 अगस्त को अपनी पोस्ट में राना ने लखा है जो विवादों से दूर रहते हैं वहीं दिलों पर राज करते हैं जो विवादों में उलज जाते हैं वो अक्सर दिलों से भी उतर जाते हैं महा भारत का प्रसंग देखिए पांडवों ने सिर्फ पांच गाउ ही तो मांगे थे और द्रियोधन निस्वी की नौक के बराबर भी जमीन देने से इनकार कर दिया था एक जिद ने महा भारत रच दिया सुकून भरी जिन्दगी के लिए विवादों से दूरी है बेहल जरूरी राजेंदर राना की इस पोस्ट के बाद सियासी गल्यारों में अटकलों का बाजार गरम हो गया है कहा तो यह जा रहा है कि पोर मुख्य मंत्री प्रेम कुमार धूमल को सुजानपूर में हराने के बाद राजेंदर राना मंत्री पद के फाईशमन हो गए अभी जो तीन सीटे खाली है मंत्री मंडल में वो चारे है कि उन में से एक पद उन्हें दिया जाए लेकिन कहा ये भी जा रहा है कि मुख्य मंत्री सुक्वंदर सिंग सुखू ने मंत्री नहीं बनाना चाते इसलिए उन्होंने ये पोस्ट डाली है कॉंग्रेस में महाभारत दूसरा अध्याय दूसरे अध्याय में एंट्री होती है दूसरे पात रियानी धर्म शाला से विधायक सुधीर शर्मा की जिन्होंने रण भेरी बजाते हुए राजिंदर रियाना के फेस्बुक पोस्ट पर कमेंड करते हुए लिखा तुलसी नर का क्या बड़ा समय बड़ा बलवान मंत्री पद का प्रबल दावेदार माना जा रहा है माना ये भी जा रहा है कि राजिंदर राना की पोस्ट पर अपनी नाराजगी जाहिर करने के लिए ही सुधीर शर्मा ने ये कमेंट किया है कि समय बड़ा बलबान होता है कॉंग्रेस में महाभारत तीसरा ध्याय राजिंदर राना की पोस्ट पर सुधीर शर्मा की कमेंट से कॉंग्रेस में कुटबाजी और नाराजगी के सवाल उठने लगे है विपक्ष हमलावर होने लगा है तो सीम और पाइटी के तरफ से मोडशा संभाला सबसे वरिष्ट मंत्री चंदर कुमार ने जिन्होंने नाराजगी जटाने वाले नेताओं पर बरस्ते हुए कहा कि वो क्या बोलेंगे मैंने उनके बाप दादाओं के साथ काम किया है मैं उस वक्त राजगी ती माज़द है जब पकि ये पैदा भी नहीं हुए थे मैं इनके बाप के साथ काम किया है मैं इनके दादों के साथ काम किया है लेकिन जिस शलोक का उसने वरन किया उसको भी मैं बता देता हूँ वक्त बहुत बलवान है नहीं बलवान इनसान हीरे लूटी कोपिया वो ही अरजन को ही बान कॉंग्रेस में महाभारत चौथा ध्याय चंदर कुमार ने खुद को नाराज नेताओं के बाप दादा के साथ काम करने वाला नेता बताया तो उन्हीं के बेटे नीरज भारती अपने पिता चंदर कुमार को नेता गिरी की नैतिकता का तकाजा समझाने उतर गए दो बार विधाय को रेक बार सी पीएस रहे नीरज भारती ने नियूज एटीन की खबर को टैग करते हुए फेस्बुक पर लखा चौधरी चंदरकुमार जी अपनी ही कांगरेस पार्टी के चुने हुए प्रतिनितियों पर तंज कसने से अच्छा है कि आप अपने जिले पर ध्यान दें आप सरकार में हिमाशल प्रदेश के सबसे बड़े जिले कांगला के एक मात्र मंत्री हैं इसलिए अपनी पार्टी के चुने हुए विधायकों पर टिपड़ी करनी के बजाए इस जिले के अधिकारियों और कर्मचारियों के बारे में सोचें जो आज से आठ महीने पहले भी वहीं थे और आज भी वहीं हैं जिले के कॉंग्रेस के कारिकरताओं के बारे में सोचें जिन्हें ये अधिकारी मुह नहीं लगा रही हैं उस विधायक पर भी नज़र रखें जो आपका और मुक्यमंप्री सुखु जी का खास होने का धौंग रचकर इन अधिकारियों कर्मचारियों के साथ साथ काट बना कर बैठा है अब जानियें अपने पिता चंद्रकुमार से नीरज भारती के नाराजगी की वज़ए दरसल ये पूरकपूरा वाक्यात जो है ये एक तबादले से जुरा हुआ बतायशा रहा है सूतों के हवाले से जो हमें जानकारी मिली है उसके मताबिक जो आली विधानसवा क्षेतर के भाजबा के पूरव विधायक अरजुन सिंग की जो शिक्षक धर्म पतनी है उनका तबादला चंबा के एक दुर्गम क्षेतर में हुआ था लेकिन अरजुन सिंग ने अपने रसूख के बलबूते उस तबादले को रद करवा दिया है जानकर यहां तक भी मिली है कि जो तबादला था यह कहीं न कहीं पूरव सीप्यस नीरज भारती के इशारों पर गुआ था बावजूद इसके यह तबादला रद हो जाना अपने आप में ही बहुत बड़े सवाल पैदा कर रहा है और उसी तबादले को लेकर जो है पूरव सीप्यस नीरज भारती जो है वो अक्रोशित हो गए है वही बेटे नीरज भारती के बागी देवर पर जब पिता चंद्रकुमार से सवाल किया गया तो उन्होंने अपने बेटे को कसूर वार बता ढाला सवाल है कि कॉंग्रेस में छिड़े इस महा भारत में अब आगे क्या होगा क्या शिमला को रुक्षित्र का मैदान बनेगा जहां सत्ता के लिए अपने ही अपनों पर और तेज़ प्रहा करते दिखाई देंगे कांगल से बिचित्र शर्मा और शिमला से राजिंद्र शर्मा के साथ रनवीर सिंग न्यूज एटीन जम्मू कठ्वा की राजबाग पुलिस को बड़ी कामयावी मिली है राजबाग पुलिस ने तीन चोरों को गिरफ ताल किया है चोरों की कब्जे से 21 मोटो साइकल और 10 मोबाइल जब्ट किया गया है जिसकी जानकारी देते हुए SSP कठ्वा ने बताया कि लोगों की शिकायत के बाद पुलिस ने कारवाही करते हुए बादर इलाके से तीन चोरों को दवोचा है जिनसे पूछ ताच जारी है जो भी इंफोर्मेशन आ रही थी तो और जो खानपुर लाके में फिर हमने तीन जो हैं यह चोर पकड़े गए हैं जिसमें जो में मास्टर माइन था वो विशाल कुमार था विशाल कुमार ने अकेले ही कम से कम 15 बाइक स्चोरी की थी और उसका जो साब दे रहे थे वो सु इस पाइक्स थी और उसके साथ ही दस मोबाइल स्मार्टफून इन्होंने यह चोरी की हुए थे और उसी पे अध्यार जिस्टर की गई और अब इनिशन इस पे हैं इन्वेस्टिकेशन पे हैं और हमें आशा है कि इनका जो ताने बाने हैं वो बाहरी गिरों के साथ भी हैं और किट हुआ में भी काफी हमें यह रिकवरी हो जाएगी तो उसी कब जांच के बाद ही पता चले जिलाबानिपूरा के शगुनपूरा सुनवारी में आज विभिन ऐसे सियासी वरकरों ने भाती जनता पार्टी में सदस्यता ग्रहर करी जो गुजिश्टा कई से दूसरी जमातों के साथ वावस्ता थे बादीपूरा के शगुनपूरा सुनवल इलाके से तालोक रखने वाले इन काईकुनों ने जुम्ह को बीजेपी के साथ हाथ मिलाया जौाइनिंग की यह तक्रीब बीजेपी के बादीपूरा सदर नसीर लोन और जनरल सेक्रेटर उनकी उमंगो और उनकी मांगो और तबकात पर काम करेगा। टीम की तरफ से इनको अप्रिशेट करता हूं कि इन्होंने आज बात दिया जन्तापाटी का दामन फामा है। विया आई पी दर्शन के लिए 1100 रुपाय का शुर्क लगाने पर पूर्य मंत्री विक्रम ठाको ने सरकार पर हमला बोला है। व्यूभूई में मंदिरों में दर्शन के लिए 1100 रुपया का शुर्क लेंगाना दुर्भाग यह पूर्ण फैसला है राजपार शुर्पर अप्शुक ने चन्डेकर शुर्बला एरेश पांच पर चक्की मोड के पास बीते दिरों बारिश से हुए नुखसान और शुर्टिक रस्ट हुए एरेश का जायसा लिया इस दौराँ डीसी सोलर मर्मोहन शर्बा और अन्य विभागों के दिकारी मौके पर मौजूद रहे वही बीजेपी विधायक पर क्याबिनेट मंतिया नेरुट सिंग ने विवादित बयान दिया है और कहा है कि बलवीर वर्मा को एहसान मनना चाहिए कि वो कटूरा लेकर गाड़ी में सीम के साथ क्यों बैठे उना बीजेपी मंदल की बैठक पार्टी करायले में आजू चित की गई बैठक क्या देक्ष्टा मंदल अधिक्ष हरपाल सींग गिल ने की जबकि विठायक सर्पाल सिंग सर्ती बदवार मुक्तिती बैठक में शाबिल हुए मालता चित्व पॉड़ी मंदल में वी वी आई पी दर्शन के लिए 1100 रुपय का शुर्क लगाने पर पूर्य मंत्री विक्रम ठाकों ने सरकार पर हमला बोला है उन्हें ने कहा कि देव भुई में मंदिरों में दर्शन के लिए 1100 रुपय का शुर्क लेंगाना दुर्भाग यह पूर्ण फैसला है राजपाल शुर्पर अप्शुक ने चंडिकर शुर्बला एरेश पांच पर चक्की मोड के पास बीते दिरों बारिश से हुए नुखसान और श्रतिक्रस्ट हुए एरेश का जायसा लिया इस दोराँ डीसी सोलर मर्मोहन शर्बा और अन्य विभागों के दिकारी मौके पर मौझूद रहे वही बीजेपी विधायक पर क्याबिनेट मंतिया नेरुट सिंग ने विवादित बयान दिया है और कहा है कि बलवीर वर्मा को एहसान मनना चाहिए कि वो कटूरा लेकर गाड़ी में सीम के साथ क्यों बैठे से सेवाओं और सही देख भाल के लिए आज ही आएं SPS होस्पिटल लुध्याना विश्व सरियस वास्थे सेवाओं और सही देख भाल के लिए आज ही आएं SPS होस्पिटल लुध्याना इत्यास में पहली बाद शोफिया के आखरी गाउं हीरपूरा में तरंगा रैली निकाली गई शोफिया के युवा अपने हाथों और दिलों में तिरंगा थामें हुए हो और देश की प्रगती में यूगदान देनी के लिए अपना सर्वश्रेष्ट प्रियास कर रहे हैं मेरी मिटी मेरा देश है क्योंकि 15 अगस्त की हम तैयारी कर रहे है 15 अगस्त को अभी चार दिन रहे हैं हमें पूरी तैयारी करनी है यह जो पंचायत हीरपूरा इस यह मेरे अंडर में आती है क्योंकि हर नौजवान के हाथ में तिरंगा है इंशाला हर जवान के हाथ में तिरंगा रहेगा हमें अपनी देश को आगे बढ़ाना है और हमें पूरे वर्ल्ड है पूरे वर्ल्ड से आगे हमारा देश होना चाहिए जो कि अभी चल भी रहा है हमारा देश आगे बढ़ रहा है हमें अपनी देश को सपोर्ट करना है पुन्च में पुलिस की तरफ से मेरी माथी मेरा देश और शहीदों को नमन करने के लिए रैली का आयोजिन किया गया जिसमें बड़ी संख्या में पुलिस अधिकारियों और जवानों ने हाथों में तिरंगा था में भाग लिया पुन्च पुलिस लाइन से शुरू होकर ये रैली पूरे नगर के चक्कर लगा कर पुलिस लाइन में शहीद इस मारक पर संपन्द हुई जहां शहीदों को नमन किया गया पुरे बजार से तरंगा रैली निकालने का मकसद यह था कि हम कर्भानियोंते का राँटीकारी की जिनके वजह से हमैं आजादी बिली और हम यह प्रंड के हम कभी भी बहुकर उनकार नहीं जाने भी आजादी कि अमरित महुट्सों के तरहे बाठी मेरा देश अभियान के तरह जमु कotta पुलिस और सी-ार-पि-फ द्वरा नौशेहरा बाजार से निकाले गए जिसमें भारी संक्या में इस्थानिये लोग का शामिल हुए और इस तरंगा रहली में उनका उत्साह देखने को मिला इस मौके पर बोलते हुए एस पी नौशेहरा मुमद रफीगीरी ने बताया कि भारस सरकार द्वारा स्वतंतुत्रा दिवस को लेकर चलाए जारे मेरी माठी मेरा देश अभियान के तैयर प्रदेश भर में जम्मू कश्मीर पुलिस की तरफ से तिरंगा रैली निकाली जा र रहे हैं चुकि हमें जो अजादी मिली है इसमें हमारे अनेक महापूर्सों ने अपने जीवन की बलिदान दिया है काफी लोगों ने काफी संगर्ष किया तब जाके हमें अजादी मिली तो अजादी का महत्व क्या होता है यह हम सब को समझना चाहिए राष्ट्र जो है इस सब्सक्राइब एक प्रशुक्राइब एक स्टेज पले कथा सूत्र का मंचन किया गया इस स्टेजपले के माध्यम से कहानियों की एक अधबुद दुन्या प्रस्तुत करने की कोशिश की गई लाइट और साउंड के माध्यम से कथावाचन की पारंपरिक पढधती को आम जनता तक पहुचाने का प्रयास किया गया इस कारिक्रम को दिल्ली की सभी कालाकारों को समर्पित किया था प्रेमचंद की दो कहानिया मिस पद्मा और बुढधी काकी को प्ले के रूप में पेश क किया इस कारिक्रम के मुख्यातिती संगीत नातक अकाडमी नहीं दिल्ली के डिप्टी सेक्रेट्री सुमन कुमार रहे हैं इस आवसर पर मुख्यरूप से मशूर लेखर डॉक्टर प्रताप सहगा गौरो मारवा कैप्टरन रभी कपूर शिवांगे खत्री अभी शेक मे राधिकाल मेर नहीं काते। मैं तुम्हारे किच्छा खती बिरॉट कभी कोई काममे इकरती। और तुम कज पाज काड़ बुढ़ डाटते रहते ओ, तुम्हे बढ़ पर रत्र taką कष़ल नहीं काती। मुझे भी तुमसे कुछ साथ दिबूती मिनने चाहिए वरसाथ मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करने को तर्यार हूँ और आज जो मिनी है वालत है तुमसे आँके पेल रहे वरसाथ मुझे माव कर लो प्रसाथ मिनी माव कर लो पन बजह चोड़ने माच जाओ स्वतंद्रत्रा दिवस से पहले नियायमूर्थी ताशी रबस्तान और DLSC की अधिक्षिर हक नवाज जरगर प्रधान जिला एवं सत्र नियाहदीश ने जिला जेल उधंपूर का दोरा किया आजेशर्मा सबजज और सचीव DLSC उधंपूर अधिक्षिर जिला जेल अतिरिक्ट S.P. उधंपूर और अन्ने जेल कर्मचारियों ने उनका स्वागत किया आगमन पर नियाहमूर्ती ताशी को अपचारिक कर्स सम्मान दिया गया जिसके बाद उन्होंने इमुलाकात केंद्र का दोरा किया और वीडियो कानफरेंस प्राली का भी निरक्षड किया नियाहमूर्ती ताशी को सुचित किया गया कि जब भी कोई जेल कैदी या उसके परिवार का सदर से यह मुलाकात के लिए जेल अधिकारियों से संपड़ करता है तो इसकी विवस्ता की जाती है नियामोधी ताशी रवस्तान ने बाद में कैदियों से बाचीत की और उन्हें प्रदान की जाने वाले जिकित्सा और अन्निस विधाओं के बारे में जान करे लिए जैसा कि आप जानते हैं कि आने वाले पंदरा अगस को हम अपना अन्निस डे सेलिबरेट कर रहे हैं उसके उपलक्ष में आज ऑनरेबल जस्तिस ताशी रवस्तान जो की एग्जेक्टिव चेर मेंने लेगल स्विस अथार्टी के और उनके साथ हमारे बाकी जैज साहिबान आ जलते कई रास्ते बंद हो गए हैं सचेत रहने वाले रहनी वाली बात यह है कि मुस्म विभाग ने 14 अगस्त कई जिलों में भारी बारिश का अलड़ चारे किया है हिमाचल में तूटते पहाडों से सावधान चंबा से सोलन तक परस रही चटान नाला गड़ बिलासपूर में भी आफत में जान यह हिमाचल में खत्रे और तबाही की नई तस्वीरे हैं गुरवाराथ से शुरू हुई बारिश के बाद कहीं बड़े बड़े चटान पहाडों से किसक कर सडकों पर आगिरे तो कहीं सडकों से गुजर रही गाड़ियों पर चटानों की बारिश होने लगी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा ये वीडियो चंबा के जाबली दत्यार इलाके का बताया जा रहा है जहां 20 सेकंड में पहाड का एक बड़ा हिसा खिसक कर चंदिगर शिमला हाइवे पर आगिरा इस हाइवे पर पहले से ही दो जगह भूस खलन के चलते यातायात बंद था और अब तूटी इस नई मुसीबत से हाइवे को बहाल करने में और ज्यादा वक्त लगेगा हाइवे पर बिखरे पत्थर, चटान और मलबे की ये तस्वीर सोलन की है जहां पहले से ही बेहाल परवाणों शिमला नैश्रल हाइवे पर गुरवार रात धाई बजे के करीब चक्की मोड के पास भूस खलन हुआ जिससे करीब दस घंटे तक हाइवे पूरी तरह से बंद रहा जिससे साफ कर फिलहाल छोटी गाड़ियों के लिए रास्ता खोला गया है इस बार सबसे बुरा हाल नाला गढ़ का दिखाई दे रहा है जहां गुरवार रात को करीब छे जगहों पर भूस खलन की खबरे हैं कहीं सडकों पर चटाने गिरी हैं तो कहीं मलबे और पेड़ जिससे नाला गढ़ में राम शहर, राम शहर से धूली, स्वरा घाट, शिमला, जगह जगह सडकों पर वाहनों की कतार लगी हुई है और सैकडों लोग जहां तहां फंसे हुए हैं और ली वाला रोड गंपरबूल तक और जो शिमला वाला जो संपारिक मार्ग है जितने भी है वो सारे पूरी तरह से ब्लोक हो चुके हैं भारी भारी चटाने जगह जगह पे गिरी है और लोगों को भारी समस्या का सामना करना पड़ रहा है यह तस्वीर बिलासपुर की है जहां बारश के बाद श्री नैना देवी तरह से बारी चाने के लिए भी बहुत मुश्क्रतों का सामना करना पड़ रहा है यह तस्वीर बिलासपुर की है जहां बारश के बाद श्री नैना देवी भाकडा नांगल और श्री नैना देवी कैची मोड के पास सड़क पर भोसखलन हुआ भाकडा नंगल रोड पर हुए भोसखलन में कई यात्री उस वक्त बाल बाल बच गए जब मलबा सहित पेड कारों पर जा गिरे फिलहाल नैना देवी से भाकडा नंगल और कैची मोड जाने आने आने वाले सड़कों को बंद कर दिया गया है जिससे कई श्रधालों और यात्री जहां तहां फंस गए हैं ऐसे में अब दर्शन करने आए श्रधालों को अननपुर साहिप के रास्ते बिलास पूर भेजा जा रहा है न्यूजेटीन की अपिल ये है कि अगर जरूरी न हो तो अगले चार दिनों तक आप कहीं आने जाने से बचें क्योंकि मौसम विभाग ने 14 अगस्त तक प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है चमबा से हिम ठाकुर, सूलन से किर्थी कौशल, नालागर से जगत सिंग बैंस और बिलास पूर से अरुन चंदेल की रिपोर्ट न्यूजेटीन